आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Class 12th का हिंदी, और चैप्टर वन था आपका पहले भी और अब भी जो है चैप्टर वन है, जिसमें आज का ये पार्ट टू है। पार्ट वन में हमने देवसेना का गीत देखा था, लेकिन आज हम देखेंगे karneliya ka geet. इसका दूसरा पार्ट है जो जयशंकर प्रसाद जी द्वारा ही लिखित है और रचित है। और जो है ये Class 12th का हिंदी चल रहा है आपका। अंतरा आपकी जो बुक है वो अंतरा है, और इसका जो है हम समरी भी कर रहे हैं साथ में थोड़ी-थोड़ी, और साथ में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कर रहे हैं। तो देखते हैं सबसे पहले जो है karneliya ka geet, इसकी हम समरी देख लेते हैं। सबसे पहले समरी में क्या कहा गया है कि कार्नेलिया का गीत जो है वो क्या है समझ लेते हैं। कार्नेलिया जो है एक लड़की का नाम है जो आ, पहले स्टार्टिंग से देख लेते हैं क्या कहा गया है। सबसे पहले कार्नेलिया का गीत जो है जयशंकर प्रसाद जो है उनके द्वारा प्रसिद्ध जो उनका नाटक है एक चंद्रगुप्त, उससे लिया गया है। तो कभी-कभी पूछ लेता है आपसे पेपर में, पंक्तियाँ दे दिया दे दिया जाता है और आपसे पूछ लेंगे कि ये जो है प्रसिद्ध नाटक, मतलब ये जो पंक्तियाँ है किस नाटक से ली गई हुई है, तो चंद्रगुप्त, ये आपको लिखना है। इसके बाद जानते हैं, इसके बाद जो है चंद्रगुप्त से लिया गया है। सिकंदर के जो सेनापति होते हैं उनका नाम होता है सेल्यूकस, उनकी ये पुत्री है यानी बेटी है कार्नेलिया, और इसके बारे में जो है बताया गया है, एक तरह से इसने बताया भारत के बारे में इसमें। तो ये जो जब सिंधु नदी के तट पर खड़ी होकर भारत की जो है गौरव गाथा तथा अद्भुत प्राकृतिक जो सौंदर्य है उसे अपना देश मानने लग जाती है। जब देखती है भारत को वह, और वहाँ की जो प्राकृतिक जो अद्भुत सौंदर्य है, मतलब प्राकृतिक जो बनावट है भारत में, उसको देखकर वह क्या है कार्नेलिया उसे अपना देश मानने लग जाती है। तो ये था आपका। आगे देखते हैं क्या कहती है वो। वह कहती है कि जो भारत है वो एक ऐसा स्थान है जहाँ पर क्या है माधुर्य और लालिया से भरा हुआ है। भारत के बारे में ये कह रही है कि भारत क्या है, ये जो है माधुर्य और लालिया से भरा हुआ है, जहाँ अनजान भूले भटके लोग को भी आश्रय मिल जाता है। मतलब गुणों से भरा हुआ है भारत जो है, बहुत गुणों से भरा हुआ है, जहाँ पर क्या है जो भूले भटके लोग हैं उनको भी आश्रय मिल जाता है। दूर देशों से आए रंग बिरंगे पक्षी भी भारत में अपना घोंसला बनाना चाहते हैं। यहाँ के लोग दूसरों के दुख तकलीफों को देखकर अत्यंत भावुक हो जाते हैं। मतलब आप जानते होंगे भावुक का क्या अर्थ होता है, तो वो हो जाते हैं भावुक। और जो है विशाल समुद्र की लहरें भी भारत के किना-, किनारे जो है उसके आकर जो है टकरा कर शांत हो जाती है, अर्थात उन्हें भी यही आकर आश्रय मिलता है। तो आपने जाना जो कह रही है कार्नेलिया भारत के बारे में, एक तरह से जो है उसकी प्राकृतिक सौंदर्य तथा उसकी जो है विशेषता आप कह सकते हो, या उनके जो है तारीफ कर रही है भारत की। इसमें यही कहा गया है कार्नेलिया के गीत में, जहाँ पे उसने भारत, जहाँ यहाँ पे कह दिया कि रंग बिरंगे जो पक्षी है वो भी आते हैं, तो वो भी जो अपना घोंसला क्या है भारत में बनाना चाहते हैं। यहाँ के जो लोग हैं वो एक दूसरे के जो तकलीफ है, दर्द है, उनको समझते हैं और उनको देख कर क्या है भावुक हो जाते हैं।
समुद्र की लहरें भी भारत के किनारे आकर जो है टकराकर शांत हो जाती है। तो ये भारत के बारे में कही गई है कार्नेलिया के द्वारा। तो ये सारी चीज़ें जो है आपकी समरी है। कार्नेलिया कौन थी आपको पता चल गया, और इसने क्या क्या कहा भारत के बारे में, भारत के प्राकृतिक सौंदर्य और भारत की जो है और भी चीज़ें जो है आपको बताई गई। I hope कि आपको समझ आ गया होगा कि कार्नेलिया द्वारा जो है भारत की क्या क्या तारीफ की गई है। तो क्वेश्चन पूछ भी ले आपसे अगर अलग कि आपसे बताया ना हो मैंने इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में, जैसे कि मैंने इसमें एक ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिया है, लेकिन पूछ ले कि कार्नेलिया द्वारा जो है भारत की क्या-क्या विशेषता बताई गई बताई गई है, या एक तरह से पूछ ले कि कार्नेलिया के द्वारा क्या कहा गया भारत के बारे में, ऐसा कुछ तो आप लिख देंगे कि क्या है कि उसने कहा जो पक्षियाँ है वो भी आकर अपना घोंसला जो है भारत में बसाना आ, मतलब लगाना चाहते, बनाना चाहते। यहाँ के जो लोग हैं उनके बारे में कहा है कि वहाँ के जो लोग हैं एक दूसरे के तकलीफ़ों को समझते हैं और उनकी मदद करते हैं एक तरह से, और विशाल समुद्र की लहरें भी यहाँ आकर टकरा कर शांत हो जाती है। तो ये था आपका karneliya ka geet की समरी। I hope कि आपको समझ आ गया होगा। इस समरी में आपको बहुत ईजी तरीके से बताया गया, और हाँ पंक्तियाँ दे दिया जाता है आपको क्वेश्चन में, आ, कोई भी पंक्तियाँ दे दिया जाएगा, उसका जो है आपको शुद्ध ऐसे में हिंदी में लिखना पड़ेगा, उसका अर्थ समझाना पड़ेगा। तो मैं इसलिए नहीं लेता हूँ आपसे जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में जो है मैं वो पंक्तियाँ डाल देता हूँ, जैसे इसमें पूछा गया है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आपका। और ये याद रखना है आपको कि जयशंकर प्रसाद द्वारा जो है लिखित दो कविताएं हैं, कौन कौन सी है, एक karneliya ka geet, एक देवसेना का गीत। तो दोनों ही कौन कहाँ, और ये भी याद रखना है कि आपको ये किससे लिया गया है, किस नाटक से लिया गया है, किसका अंश है, ये याद रखना है आपको, क्योंकि ये पेपर में बहुत बार पूछा जाता है। और जब ये ऐसा क्वेश्चन अगर आएंगे तो आपसे पक्का पूछा जाएगा कि ये किसका अंश है या किससे लिया गया है, किस प्रसिद्ध नाटक से लिया गया है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में जो है सिर्फ एक ही जो है ये बार बार आता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर हम इसकी बात करें पंक्तियों में से, तो इसमें एक क्वेश्चन है उड़ते खग और बरसाती आंखों की जो बादल है उसमें क्या विशेष अर्थ व्यंजित हो रहा है, मतलब क्या विशेष अर्थ हमें जो है मिल रहा है। वो उड़ते खग हो गया और बरसाती आंखों के बादल। तो आपसे एक भी पूछ सकता है कि उड़ते खग से जो है क्या विशेष अर्थ व्यंजित हो रहा है, विशेष अर्थ क्या पता चल रहा है। तो पहले विशेष उड़ते खग से जानते हैं हम कि विशेष अर्थ जो है क्या व्यंजित हो रहा है। उड़ते खग के माध्यम से कवि कहना चाहता है कि जो पक्षीगण है, मैंने आपको ऊपर बताया कि पक्षी क्या है, ये भारत में भी आते तो वह अपना घोंसला जो है इधर ही बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पर कहा गया उड़ते खग के माध्यम से कवि कहना चाहता है कि पक्षीगण तक भारतवर्ष को अपना घर समझकर इसी ओर मुख कर कर उड़ते हैं और अपने बच्चों को जन्म देते हैं। अर्थात यहाँ प्रत्येक प्राणी को अपने घर जैसी सुख सुविधाएं प्राप्त होती है।
तो उड़ते खग से माध्यम से जो है कवि क्या कहना चाहता है या क्या अर्थ व्यंजित हो रहा है, क्या अर्थ का जो है पता चल रहा है। तो ये आप समझ गए होंगे कि जो भी पक्षीगण है वो आकर जो है अपना घोंसला एक तो भारत में बनाना चाहते हैं और जो है वो जो अपने बच्चों को जन्म देते हैं तो भारत की ओर मुख करके देते हैं और जो है अर्थात प्रत्येक प्राणी को अपने घर जैसी सुविधा प्राप्त होती है भारत में। और यहाँ पर जो है उड़ते खग के माध्यम से कवि आएगा यहाँ पे, तो कभी लिख गया है, तो ये आपको ठीक कर लेना है। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा उड़ते खग का अर्थ क्या है। अगला है बरसाती आंखों के बादल। बरसाती आंखों के बादल से जो है कवि क्या कहना चाह रहा है, तो आपको ध्यान देना है यहाँ पर कि बरसाती आंखों के बादल से जो है कवि कहता है कि इस देश के जो लोग हैं वो अपने दुख के क्षणों को भी भूलकर, मतलब वो जिस समय उनको दुख होता है, मतलब दुख के समय भी क्या है, अपने समय जो अपने दुख को भूल कर क्या है कि वो दूसरों को उसके दुख समझकर उनका जो है सहारा बनते हैं। और इस देश में प्रेम करुणा और वह सर्वव्याप्त है, यानी प्रेम और करुणा जो है इस देश में है। तो ये सारी चीज़ें हैं बरसाती आंखों के बादल का अर्थ। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा कि कवि क्या कहना चाहता है इनके माध्यम से। तो ये था आज का ये चैप्टर, चैप्टर का आपका पार्ट टू, चैप्टर वन था देवसेना का गीत, उसको भी करवा दिया गया है। और अगर किसी भी बच्चे ने नहीं देखा हो तो ज़रूर देखे, उससे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकलते हैं और इसके जो निकलते थे मैंने बता दिए। आई होप कि आपको पूरा समझ आ गया होगा कि karneliya ka geet क्या है, उसकी थोड़ी समरी बताई गई आपको। और एक ही ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार-बार आपके आते हैं, उड़ते खग हो गया या बरसाती आंखों के बादल हो गया। तो ये था आपका जो है चैप्टर वन का पार्ट टू। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। आगे भी जो है हम हिंदी के और भी जो चैप्टर है आपके कविताओं के, उसको भी हम ऐसे ही जो है डिफाइन करेंगे। और जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, वो आपको आगे जो है दूसरी जो बुक है आपकी अंतराल, उससे निकलते हैं पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चन। तो वेट करिए, उसको भी जल्दी करवाया जाएगा। लेकिन इन बुक से भी जो है ये जो है एक एक नंबर आपके लिए मायने होता है, तो तीन तीन नंबर के जो है क्वेश्चन इनसे भी निकलते हैं। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। यही था आज का ये वीडियो। मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।